सो दोस्तों, यामाहा की MT-15 का 2023 मॉडल डीलर्स के पास आ चुका है और जैसे ही बाइक डीलर्स के पास आई थी तभी मैंने इस बाइक की एक वीडियो बना दी थी। अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो या फिर आई बटन पे भी क्लिक करके देख सकते हो। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे नई वाली MT-15 यानी कि MT-15 2023 मॉडल और MT-15 2022 मॉडल दोनों बाइक्स में क्या डिफरेंसेस हैं और अब आपको MT-15 वर्जन 2.0 का 2023 मॉडल लेना चाहिए या फिर 2022 मॉडल लेना चाहिए। सो दोनों बाइक्स का Detailed Comparison करेंगे। सो नई वाली MT-15 में सबसे बड़ा अपग्रेड जो हुआ है वो है डुअल चैनल ABS का। नई वाली MT-15 में अब आपको डुअल चैनल ABS मिल जाएगा, लेकिन पुराने वाली जो MT-15 है 2022 मॉडल उसमें अभी भी आपको सिंगल चैनल ABS ही मिलेगा। उस बाइक में डुअल चैनल ABS का कोई भी ऑप्शन नहीं है, लेकिन नई वाली MT-15 में आपको डुअल चैनल ABS मिल जाएगा। MT-15 वर्जन 2.0 2022 मॉडल वैसे तो काफी प्रीमियम मशीन है, बाइक के अंदर फीचर्स काफी ज्यादा अच्छे हैं, लेकिन बाइक के 2022 मॉडल में सबसे बड़ी कमी डुअल चैनल ABS की थी, जो बाइक के 2023 मॉडल में अब पूरी हो चुकी है। और काफी सारे दोस्त MT-15 इसीलिए बाई नहीं करते थे क्योंकि इस बाइक में डुअल चैनल ABS का कोई ऑप्शन ही नहीं था। लेकिन अब कंपनी को पता चल गया है कि भाई इस बाइक में डुअल चैनल ABS तो देना ही पड़ेगा, इसीलिए कंपनी ने कस्टमर्स की बात सुनी है और MT-15 में डुअल चैनल ABS अब ऑफर कर दिया है। सो ये था इन दोनों बाइक्स में सबसे बड़ा major difference dual channel ABS का। अब सेकंड डिफरेंस ये है कि नई वाली MT-15 में आपको LED इंडिकेटर्स मिल रहे हैं, लेकिन पुराने वाली MT-15 2022 में अभी भी आपको हेलोजन इंडिकेटर्स ही मिलेंगे। सो LED इंडिकेटर्स बाइक में ज्यादा अच्छे लगते हैं, लेकिन एक छोटी सी कमी अब ये भी रह गई है कि यार MT-15 के 2023 मॉडल में यामाहा ने हैजार्ड लाइट स्विच नहीं दिया है, यानी कि वो स्विच नहीं दिया है जिसके साथ में चारों इंडिकेटर्स एक साथ ऑन हो जाते हैं। लेकिन यामाहा ने 2023 मॉडल में LED इंडिकेटर्स दे दिए हैं और इसी वजह से 2023 मॉडल 2022 मॉडल से ज्यादा अच्छी दिखती है। मतलब बाइक का जो ओवरऑल अपीयरेंस आता है वो काफी ज्यादा अच्छा है क्योंकि LED इंडिकेटर्स बाइक को काफी प्रीमियम लुक दे देते हैं। तो ये था इन दोनों बाइक्स में सेकंड डिफरेंस LED इंडिकेटर्स का। और थर्ड डिफरेंस के बारे में बात करते हैं जो है BS6 OBD2 नॉर्म्स का। जो 2023 मॉडल है MT-15 का, उसमें BS6 OBD2 सेंसर है और ये बाइक BS6 फेज 2 को फॉलो करेगी, जो अप्रैल 2023 से मैंडेटरी हो जाएगा सभी बाइक्स में। सो यामाहा ने MT-15 में अभी से ही OBD2 सेंसर ऑफर कर दिया है। सो ये था दोनों बाइक्स में थर्ड डिफरेंस। फोर्थ डिफरेंस दोनों बाइक्स में है न्यू कलर कॉम्बिनेशन का। जो MT-15 का नया वाला मॉडल है 2023 मॉडल, उसमें आपको ब्लैक कलर के साथ में नियॉन कलर के अलॉय व्हील्स मिल जाएंगे। लेकिन पहले जो इस बाइक का ब्लैक कलर आता था उसमें ब्लैक कलर के ही अलॉय व्हील थे, लेकिन अब यामाहा ने ब्लैक कलर वाले मॉडल में नियॉन कलर के अलॉय व्हील्स दे दिए हैं। लेकिन जो बाइक के और कलर्स हैं जैसे कि सियान स्टॉर्म, उसके अंदर अलॉय व्हील्स वैसे ही हैं जैसे पहले आते थे, लेकिन बाकी जो कलर्स हैं बाइक के वो बिल्कुल वैसे ही हैं। बाइक में यामाहा अगर कोई नया कलर ऑफर करती है तो वो हमें 13 फरवरी को पता चल जाएगा। सो दोनों मॉडल्स में फोर्थ चेंज था कलर कॉम्बिनेशन का। और फिफ्थ चेंज भी सबसे बड़ा चेंज है जो है ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम का। अब दोस्तों MT-15 वर्जन 2.0 मॉडल में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम भी मिल जाएगा, जो आपको R one five V four, R one five M में मिलता था, और ये फीचर MT-15 के 2022 मॉडल में नहीं है। अभी भी आपको 2022 मॉडल अगर लेना है तो उसमें आपको TCS नहीं मिलेगा। और दोनों बाइक्स में सिक्स चेंज की अगर बात करें तो वो प्राइस का डिफरेंस है। MT-15 version 2.0 2022 मॉडल का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख पैंसठ हजार रुपए है, वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड है। लेकिन जो नया मॉडल 2023 मॉडल इस बाइक का 13 फरवरी को ऑफिशियली लॉन्च हो रहा है, उसका एक्स शोरूम प्राइस एक लाख सत्तर हजार रुपए से लेके एक लाख बहत्तर हजार रुपए के आसपास आपको मिलेगा। और ऑन रोड प्राइस बाइक का आपको 2 लाख रुपए से लेके दो लाख पांच हजार रुपए के आसपास मिलेगा। तो बाइक के 2022 मॉडल और 2023 मॉडल में पाँच से सात हजार रुपए का भी डिफरेंस होने वाला है। सो बेसिकली दोस्तों MT-15 2022 मॉडल और 2023 मॉडल में छह डिफरेंस है, जिसमें सबसे पहले है डुअल चैनल ABS, सेकंड है LED इंडिकेटर्स, थर्ड है BS6 OBD2 norms, fourth है न्यू कलर कॉम्बिनेशन, फिफ्थ है TCS यानी कि ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम, और सिक्स है प्राइस का डिफरेंस। सो दोनों मॉडल्स में ये छह डिफरेंस हैं। सो अब बात करते हैं कि आपको 2022 मॉडल लेना चाहिए या 2023 मॉडल। तो देखो यार 2023 मॉडल में यामाहा ने काफी अच्छे फीचर्स ऑफर कर दिए हैं और इसकी वजह से बाइक का प्राइस पाँच से छह हजार रुपए के आसपास बढ़ेगा, जो बिल्कुल वर्थ है। लेकिन अगर प्राइस बाइक का दस हजार के आसपास बढ़ जाता है तो फिर भाई वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन MT-15 2023 मॉडल के लुक्स थोड़े और ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि LED इंडिकेटर्स की वजह से बाइक काफ़ी प्रीमियम लगती है और डुअल चैनल ABS आने के बाद ये बाइक सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी थोड़ी ज़्यादा अच्छी है। तो भाई अब आपकी प्रायोरिटी पे डिपेंड करता है कि आपको नए वाले फीचर्स चाहिए तो आप MT-15 2023 मॉडल के साथ जा सकते हो, लेकिन अगर आपको ये नए वाले फीचर्स नहीं चाहिए तो फिर आप 2022 मॉडल को भी ले सकते हो। सो गाइज ये था MT-15 2022 मॉडल और 2023 मॉडल का Detailed Comparison. इन बाइक के अंदर क्या डिफरेंसेस हैं वो मैंने आपको क्लियरली बता दिए हैं। नई वाली MT-15 की बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है, आप अपने नियरेस्ट किसी भी यामाहा के शोरूम पे जाके इस बाइक की बुकिंग करवा सकते हो। तो भाई इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.